नमस्ते फ्रेंड्स, वेल्खम टू माई चैनल, तो आज हम बनाने वाले हैं बच्चों की और बड़ों की सभी की पसंद, वेज इस्प्रिंग रोल, तो इसके लिए मैंने एक कटोरी मैदा ले ली हैं, और इसमें स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे, और एक चम्मचे करीब weleć, तो इसमें तेल डालेंगे, तेल डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हमें, एक डो ते आर करनाय है, आप इसमें हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, ज्यादा पानी एकsan नहीं डालना है, नहीं तो हमारी गिली हो सकती है, मैदा और हमारा डो मसल थे हुए से चिकना करना है मैदा हातों में चिपकती है इसलिए मैंने थोड़ा इसमें डाले है अब बस ऐसे मलते हुए इसको चिकना करना है अब ही हमारा डोबंगर के तयार हो गया है और फ्रेंट्स मैंने एक कटूरी मैदा ली थी तो इसमें देखिए एक कटूरी पानी लिया था थोड़ा ही पानी लिया है अधी कटूरी से भी कम पानी लगा है अब मैंने इसको 20 मेटरास्ट के लिए रख दिया था अब इसको हम दुवारा से चिकना करेंगे बिलकुल एकदम मसल मसल के इसको चिकना कर लेंगे इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे और इसकी छोटी-छोटी हमें लोईया बना लेनी है इस तरीके से लोईया प्रिंग लोड बनके त्यार हो जाएंगे उनको अच्छा से गोल कर लेंगे और सुखा मैदा लगाते हुए हम इसे बेलेंगे अब भी तो हमें पूरियों की साइज में ही रखनी है सुखा मैदा लगाते हुए बेलेंगे बस ज्यादा बड़ा साइज नहीं करना है बस इतना ही रखेंगे अब देखें तीन पूरी हमारी त्यार हो चुकी है अब इसके उपर हम ओईल लगाएंगे एक पूरी लेंगे उसके उपर ओईल लगा लेंगे और सुखा मैदा डालेंगे इसके उपर एक और पूरी रख लेंगे फिर हमें वही रिपीट करना है ओईल लगाना है और सुखा मैदा लगाना है और फिर एक पूरी हम वरख देंगे अब हमने इसमें तेन पूरियां लगा लिए हैं और सुखा मैदा लगा के हम इसे बेलेंगे जितना पतला कर सके हैं आप उतना ही बेलिए इस तरीके से साइड़ी दबा दबा के बेलिएगा देखे अब हमारा परफेक्ट साइज हो गया है बस अब हम तबाकरम करेंगे अब बस इतना ही पतला रखना है और तबा मैंने गरम करने रख दिया था थोड़ा अलका गरम ही तबे पर हमें यह डालनी है पूरी और बहुत ज्यादा सेखनी नहीं है इस पर निशान नहीं आने चाहिए सेखने के जैसे रोटियों के उपर आते हैं वैसे हमें नहीं करने अब दोनों तरफ से हलका हलका सीखना है इसको अब यह सिख करके तयार हो ग기는 है अब इसी लिजह जहां से भी कुलेगा वहीं से हमें दीरे-दीरे कोल लोना है यह तेको हमारी एक साथ टीन सीटबंगर के तयार हुजाए इह पार में देखे कितनी पतली शीटबंगर के तया इस तरीके से हमें सभी सीटे मन बना करके त्यार कर लेनी है देखिए कितनी ट्रांस्पेरेंश शीट है आपकी शीट जितनी अच्छी बनेगी उतनी अच्छे आपके स्प्रिंग रोल बनेगे अब स्टफिंग त्यार कर लेते हैं उसके लिए मैंने कड़ाई रहती है उसमें डाला है एक इंच के करीब अद्रक डाला है कसकर की और दो हरी मिर्च डाली है इनको अच्छे से भूनेंगे अब लंबी-लंबी कटी हुई मैंने बीन्स ली है रैड कलर की सिम्ला मिर्च ली है और गाजर ली है अब सभी सब्जियों को इसमीरम डाल देंगे और बस हमें हलका भूनना है सब्जियों को ज्यादा हमें नहीं पगाना है इने गलाना नहीं है ज्यादा देखिए चलाते रहेंगे और जो आपको सब्जियां पसंद है वो आप डाल सकते हैं जो नहीं पसंद है उनको आप रहने दे सकते हैं जो आपको पसंद है वो डालिए इसमें मैंने बबीवी डाली है तो देखिए चलाते रहेंगे साधन नमक डालेंगे इसमें आदी चमच लाल मिर्च डालेंगे एक चमच काली मिर्च डालेंगे काली मिर्च पाउडर डाला है मैंने ज्यादा मिर्च के नहीं डालने हैं आदी चमच के करीब धिता डालेंगे मैं और एक चमज के गरीब मैंने टमाटा सॉस डाला है इसको अच्छे से चलाएंगे और गयास हम बंद कर देंगे और हमारी स्टफिंग बंद करके तयार होगी है देखे फ्रेंड्स स्टफिंग हमारी बहुत ज्यादा हमने गलाई नहीं है बलकुल खड़ी खड़ी सबजिया है स्प्रिंग रोल के लिए इस तरीके की ही स्टफिंग दयार की जाती है अब एक कटोरी में हमने मैदा ले लिया है उसमें थोड़ा पानी बला लिया है आप समझ लीजिए हम इसे लेही बनाना है जैसे पुराने जमाने में बहुत हमाई दादी नानी के समय में जैसे ममी कॉपियां चुपकाती थी ना बाइंडिंग करने के लिए आठे की लेही बनाती थी बस उसी तरीके से हमने मैदा की लियी बनाई है अपने सट्रफिंग को तयाब डालेंगे और लियी लगा करके से बैइंड करेंगे स्टपिंग को हमें एक ही साइट पर डालना है और इस तरीके से पकड़ते हुए हमें पोल्ड करना है और इसमें हमने जो लेही तयार किया मैदा की वो लगाएंगे ताकि हमारी जो इस रोल है वो खुले नहीं अच्छे से बंधी रहें कोई दिक्कत प्रॉब्लम ना हो इस तरीके से सभी रोल बना करके हम तयार कर लेंगे और दो चमची स्टफिंग डालें जादा नहीं डालें अगर जादा डालेंगे तो आपको इसे लपेटने में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है और जो हमने ये मैदा की ले बनाई इसे तो जोग लगाएं बनना आपकी फोल्ड नहीं होगे और कडाई में जाने के बाद हम जब तयलेंगे इनको हो सकता है खुल जाए तो आपको ऑईल भी खराब हो सकता है बस आप सभी बनके तैयार हो गई है आप कडाई रख देंगे अब कडाई में थोड़ा सा डो डाल के देखेंगे कि हमारी कडाई सईसे गरम है या नहीं कडाई हमारी बिल्कुल गरम है और ज्यादा तेज गरम नहीं करनी है ज्यादा गरम करते हैं तो इसमें बहुत ज्यादे जाग होते हैं और कम गरम कडाई में हमें रोल डालने अप पीच में एकदम करची जो भी आपशिक कर्ची जो भी आप इस्तेमाल कर रहें वो नहीं लगानी हैं जिव एक सब्सक्राइब हो जाए तब ही इसको हम पलतेगे है आपको पकाने में एक बैज को पकाने में पांच ही मिन लगने वाले ज्यादा नहीं लगेंगे अब मेरे सभी स्प्रिंग करके त्यार हैं अब मैं इने आपको कट करके दिखाती हूँ यह देखे कितने सुंदर लग रहे हैं कलर पुल इदम से देखे फ्रेंड्स आप इनको हरी सब्जी चटनी के साथ आप टमाटा सॉस के साथ मीठी चटनी के साथ जैसे वी आपको पसंदो वैसे खा सकते हैं और बहुत ही बढ़िया लगते हैं बहुत टेस्टी बनके त्यार हुए हैं और एक बार आप घर में बना कर देखेंगे तो आपको लगेगा कि बाके में ही इस प्रिंग रोल घर में भी बहुत अच्छे बन सकते हैं देखे बस मैदा गूंते समय आपको ध्यान रखना है जो दो तयार करेंगे आप और स्टफिंग में जो भी आपको सब्सक्राइब करें प्लीज सब्सक्राइब करें थैंक यू सो म झापको अच्छे बना है सब्सक्राइब करें तो आपको भी आपको सब्सक्राइब करेंगे करेंगे करें।